अक्सर हस्बैंड्स को अपनी wife से एक ही शिकायत होती है कि वो अपनी wife के लिए कितना कुछ करते हैं, उन पर इतना पैसा खर्च करते हैं, उनके लिए ही कमाने जाते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, उनको खुश रखने के लिए कितना कुछ करते हैं, बट इसके बाद भी उनकी जो wife है उनसे खुश नहीं रहती। सो क्या किया जाए जिसके बाद आपकी पत्नी आपसे खुश रहे, आपके साथ प्यार मोहब्बत के साथ में रहे। सो आज करेंगे इसी बारे में बात। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले तो ना जो लड़कों की, हस्बैंड्स की एक सोच है कि wife के ऊपर पैसा खर्च कर दिया तो सब कुछ हो गया, अब wife को कुछ चाहिए ही नहीं, wife को सिर्फ पैसा चाहिए। तो इस सोच को थोड़ा बदलने की जरूरत है आपको, क्योंकि wife को सिर्फ पैसा नहीं चाहिए होता, वो आपकी धर्म पत्नी है, वो आपकी जीवन संगनी है और जीवन चलाने के लिए सिर्फ पैसा काफी नहीं होता। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आप अपनी wife को नहीं दे रहे हैं, वो चाहिए आपकी wife को, वो दीजिए। वो कौन-कौन सी चीजें हैं? सबसे पहले अपनी wife की इज्जत करना शुरू कीजिए। ज्यादातर आदमी ये सोचते हैं कि wife के ऊपर चिल्ला दिया तो क्या हो गया, पब्लिक में उसे डांट दिया तो क्या हो गया, गाली दे दी तो क्या हो गया, हाथ उठा दिया तो क्या हो गया, भाई मेरी wife है। जी नहीं, अगर यही काम आपकी wife आपके साथ में करेगी तो आपको कैसा लगेगा, एक बार सोच कर देखिए। आप सोच भी नहीं पा रहे हैं ना, ऐसा ही फील होता है आपकी wife को जब आप उसकी इंसल्ट करते हैं। कोई भी इंसान सबसे पहले जो चाहता है अपने पार्टनर से वो है रिस्पेक्ट। तो आप अपनी wife को इज्जत देना शुरू कीजिए। जब आप अपनी wife से ऊंची आवाज में बात करते हैं तो ध्यान रखिए वो ऊंची आवाज सुनने के लिए वहां कोई और नहीं होना चाहिए। जब भी आप अपनी wife को डांटे तो सिर्फ घर की चार दीवारी में ही डांटे, वहां डांटे जहां आपके अलावा और कोई ना हो। तो इज्जत जब आप अपनी wife को देंगे तब आप देखेंगे कि आपकी wife खुश है आपके साथ में। दूसरी चीज जो आपको करनी है वो ये कि जब भी आपकी wife आपके लिए कुछ करती है ना तो उस चीज को अप्रिशिएट करना शुरू कीजिए। अक्सर जो आदमी है ना छोटी-छोटी चीजों पर ध्यान नहीं देते, बट हम जो औरतें हैं वो होती हैं बहुत ज्यादा इमोशनल। छोटी-छोटी चीजें हमारे लिए बहुत वैल्यू करती है। आपकी wife जब आपके लिए खाना बनाती है आपका फेवरेट, तो वो बहुत ज्यादा इमोशनल होके बनाती है, आपको खुश करने के लिए बनाती है, ये सोच के बनाती है कि मेरा पति आएगा तो खुशी से उछल पड़ेगा, मेरी तारीफ करेगा। ये समवेयर एक थॉट होता है wife के माइंड में। बट दूसरी तरफ जब आप आते हैं तो आप खाना खाते हैं, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता।
तो जो छोटी छोटी चीज़ें सिर्फ खाने के बारे में नहीं है, ये हर एक चीज़ के बारे में है जो wife आपकी आपके लिए करती है, आपकी फैमिली के लिए करती है। आप उसको आपकी wife की ड्यूटी समझ लेते हैं और उन चीज़ों पे ध्यान नहीं देते, तो ये काम ना करें। जब भी आपकी wife कुछ भी चीज़ करती है for you, for your family, तो उसको अप्रिशिएट कीजिए, उसकी तारीफ कीजिए, उसको प्यार से बताइए कि आप कितना खुश हैं उसकी उस चीज़ से। जब आप ऐसा करेंगे ना तो यकीन मानिए आपकी जो wife के चेहरे के ऊपर स्माइल आएगी, जो खुशी आएगी ना, उसकी फिर मतलब कीमत ही नहीं है कोई। तीसरी चीज जो आपको करनी है वो ये कि अब से ना अपना फोन अपनी wife से हाइड करना बंद कर दीजिए। अभी तक आप क्या करते हैं, अपने फोन पर हमेशा पासवर्ड लगा के रखते हैं, अपनी wife से छुपा कर रखते हैं। आप ये मेक श्योर करते हैं कि आपकी wife आपके मोबाइल को छुए ना। आपको तो ये लगता है कि इसको क्या करना है मेरे मोबाइल से, इसको क्या मतलब है, बट आप ये भूल जाते हैं कि जब जब आप अपनी wife को ये फील करवाते हैं कि आपके मोबाइल को वो हाथ नहीं लगा सकती, तब तब आप उसको अपनी जिंदगी से काट देते हैं, तब तब आप उसको एहसास करवाते हैं कि उसकी आपकी जिंदगी में कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, वो आपकी लाइफ में मैटर नहीं करती। सो, एक बात बताइए ना, एक पति पत्नी अगर एक दूसरे के मोबाइल को हाथ नहीं लगा सकते तो कैसा रिश्ता है? जहां पर इतना भी ट्रस्ट नहीं है वो रिश्ता कैसा है? जहां पर मोबाइल जैसी छोटी चीज भी छुपा कर रखी जाती है तो वो रिश्ता कैसा है? सो, अपना मोबाइल को छुपाना बंद कीजिए। इसके साथ ही जो एक और चीज आपको रखनी है ध्यान में वो ये कि अभी तक आप क्या करते आए थे, आप जब भी किसी से फोन पर बात करते हैं तो अपनी wife के सामने नहीं करते। जब आपकी wife आपसे कुछ पूछती है आपके ऑफिस के बारे में या किसी चीज़ के बारे में तो आप उसको नहीं बताते, आप चीज़ों को उससे हाइड करते हैं। हो सकता है आपको ये लगता है कि वो जान के क्या करेगी, उसको ऑफिस की चीज़ों में इन्वॉल्व क्यों करना है, ये तो मेरी अपनी दोस्तों के साथ की बात है ना, इसे क्यों बताना है। हो सकता है आप ये सोचते हो, बट एक बार अपनी wife की जगह पर अपने आप को रखकर सोचिए, उसको कैसा लगता होगा। क्या वो इतनी बददिमाग है कि आपकी बातें नहीं समझेगी? क्या वो इतनी भी जरूरी नहीं है आपकी जिंदगी में कि आप अपनी पर्सनल चीजें से शेयर करें? उसको तो ऐसा ही लगता है ना, वो कितना निग्लेक्ट फील करती है अपने आप को। वो अपने आप को ये सोचती है कि आपकी जिंदगी में उसकी वैल्यू नहीं है, और यही चीज आपकी wife को आपसे काट देती है, आपसे दूर कर देती है, क्योंकि वो आपसे अपने आप को कनेक्ट नहीं कर पाती।
सो, आगे से अगर आपकी wife कुछ आपसे पूछती है तो उसको बताइए। अगर वो ऑफिस के बारे में कुछ जानना चाहती है तो उसके साथ में डिस्कस कीजिए ना। अगर आपको लगता है कि वो नहीं समझ पाएगी तो आप थोड़ा बहुत बता दीजिए, ऐसे बताइए कि वो समझ पाए, लेकिन एटलीस्ट उससे हाइड मत कीजिए। और कभी भी अपनी wife से ये ना बोलने कि तू क्या करेगी जानकर, तुझे क्या करना है, अपना घर संभालना, तुझे क्या मतलब है इन चीजों से, तू ऑफिस के बारे में जान के क्या करेगी। इस तरह के जो वर्डिंग करते हैं ना, मत कीजिए अपनी wife के साथ में। नेक्स्ट चीज जो आपको करनी है वो ये कि आगे से अपनी wife को दूसरी लेडीज के साथ में कंपेयर ना करें। आदमियों की एक बहुत गंदी आदत होती है कि जब भी वो कहीं बाहर जाते हैं अपनी wife को दूसरी औरतों के साथ में कंपेयर करते हैं। मीन्स आप किसी शादी में गए, आपको कोई लेडी दिखी जो बहुत कमाल की लग रही है, एक सिंपल सी साड़ी पहनी हुई है और बहुत प्यारी लग रही है, वहीं आपकी wife ने भी साड़ी पहनी है बट उसमें कुछ ग्रेस नहीं आ रही है, तो आपको क्या होता है, यार वैसे ले रखा करो ना अपने आप को, वैसे रहा कर, वो देख कितनी कमाल लग रही है, तुझे देख तू कितनी गवार लग रही है। इस तरीके का आप अक्सर बिहेवियर करते हैं, अपनी wife को कंपेयर करते हैं। अगर आपको कुछ कहना ही है तो आप दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि यार ये साड़ी नहीं अच्छी लग रही, कुछ और पहन ले, या फिर यार तू ब्लैक कलर पहना करना, या तू ना ऐसे नहीं ऐसे रहा कर, ऐसे ज्यादा अच्छी लगती है। मीन्स आप उसको ये बता रहे हैं कि उसको आप कैसा देखना चाहते हैं, तो इसमें उसे कोई दिक्कत नहीं होगी, वो खुशी खुशी वैसे रहेगी, वैसे करेगी जैसा आप चाहते हैं। लेकिन कभी अपनी wife को ये ना बोलें कि तू उसकी तरह रह, किससे कंपेयर ना करें। ये गलती जो आप करते हैं इसको सुधारें। अगली चीज, आप अपने घर में अपनी wife को बार-बार ये एहसास ना करवाएं कि उस घर के कर्ता धर्ता आप ही हैं, वो घर सिर्फ आपके वजह से है, आप कमा रहे हैं इसलिए चल रहा है, और जो भी है सिर्फ आप हैं। Don't show this. आपके वजह से उस घर में अर्निंग आती है बट वो घर चल रहा है आपकी wife की वजह से। मीन्स आप दोनों ही पिलर हैं उस घर के। अगर आप में से एक पिलर भी हट गया ना तो वो घर ढह जाएगा। इस चीज को पहले आपको समझना जरूरी है और फिर इस चीज का एहसास अपनी wife को भी करवाएं। आप हमेशा ये ना दिखाएं कि जो है आप हैं, आप अपनी wife को ये बताएं कि आप जो भी हैं उसके वजह से हैं। उसकी इंपॉर्टेंस को दिखाएं अपनी जिंदगी में, अपने घर की जिंदगी में। उसको बताएं कि अगर वो नहीं है तो आप कितने अधूरे हैं, आप कितने अकेले हैं। जब आप अपनी wife को इम्पोर्टेंट फील करवाएंगे तब वो अपनी जिम्मेदारी समझेगी, तब वो अपनी इम्पोर्टेंस फील करेगी और तब वो आपकी जिंदगी में अपनी प्रेजेंस को भी महसूस कर पाएगी। लेकिन इसके लिए जरूरी है कि आप उसको बताएं कि वो आपके लिए कितना जरूरी है।
इसके साथ ही आप छोटी छोटी चीज़ें हैं अपनी wife के लिए करना शुरू कीजिए। लाइक उसको सपोर्ट कीजिए उस चीज़ के लिए जो वो करना चाहती है। अगर उसको आगे पढ़ना है तो पढ़ने दीजिए ना। उसको कोई हॉबी है जो वो फॉलो करना चाहती है तो अलाउ कीजिए, सपोर्ट कीजिए। उसको घर में छोटी छोटी चीज़ों में हेल्प करवाइए जब आप घर पे होते हैं, not on the regular basis, आपके लिए शायद पॉसिबल ना हो, बट संडे को आप घर पे हैं तो थोड़ा सा पूछ लीजिए कि उसको कोई हेल्प चाहिए। घर में गेस्ट आए हैं, कोई फेस्टिवल है तो किचन में थोड़ी सी हेल्प करवा दीजिए। वो खाना बना रही है तो लोगों को सर्व कर दीजिए। वो घर आपका भी है, सिर्फ आपकी wife का नहीं है। जब आप छोटी छोटी सी अपनी wife की हेल्प करवाते हैं तो उसकी जिंदगी में, उसके दिल में अपनी जगह गहरी कर लेते हैं। ये छोटी छोटी चीज़ें ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। ये छोटी छोटी चीज़ों से ही प्यार बढ़ता है और ये छोटी छोटी चीज़ें ना करने से प्यार ख़त्म हो जाता है। यही छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपकी wife आपसे चाहती है, जो आप जाने अनजाने नहीं कर रहे हैं, उसको हर्ट कर रहे हैं। ये छोटी छोटी चीज़ें मैंने बताई हैं ना, एक बार करके देखिए और फिर आप देखेंगे आपकी wife के अंदर कितना ज़्यादा चेंज आया है और वो कितना खुश रहने लगी है आपके साथ में। सो, एक wife को सिर्फ पैसा नहीं चाहिए होता, इसके अलावा भी बहुत कुछ चाहिए होता है। होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी, आपकी लाइफ में थोड़ी यूजफुल रहेगी। होप ये वीडियो आपको थोड़ी यूजफुल लगेगी। इसी उम्मीद के साथ विदा लेती हूँ। Bye bye, take care.